अब मैं विषय पर आती हूँ जिसका सभी को इंतजार है और वह है पर्सनल इनकम टैक्स। मुझे इस संबंध में पाँच प्रमुख घोषणाएँ करनी है। ये मुख्य रूप से हमारे मेहनती मध्यम वर्ग को लाभान्वित करते हैं। पहली चिंता छूट की है। वर्तमान में पाँच लाख तक की आय वाले पुराने और नए दोनों शासनों में कोई कर नहीं देते हैं, कोई आयकर नहीं देते हैं। हाँ, मैं प्रस्ताव करता हूँ, मैं छूट की सीमा को बढ़ाकर सात लाख करने का प्रस्ताव करती हूँ। इस प्रस्ताव भेजें। मैं प्रस्ताव करता हूँ। मैं नई कर व्यवस्था में छूट की सीमा बढ़ाकर सात लाख करने का प्रस्ताव करती हूँ। इस प्रकार नई कर व्यवस्था में सात लाख तक की आय वाले व्यक्तियों को कोई कर नहीं देना होगा। दूसरा प्रस्ताव मध्यवर्गीय व्यक्तियों से संबंधित है, जिन्हें मैंने वर्ष 2020 में पेश किया था। छह आय स्लैब वाली नई व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था दो दशमलव पाँच लाख रुपए से शुरू होती है। मैंने स्लैब की संख्या को घटाकर पाँच और कर छूट की सीमा को तीन लाख तक बढ़ाकर इस शासन में कर संरचना को बदलने का प्रस्ताव रखा। नई टैक्स दरें शून्य से तीन लाख रुपए शून्य और तीन से छह लाख रुपए पाँच परसेंट और छह से नौ लाख रुपए दस परसेंट और नौ से बारह लाख रुपए पंद्रह परसेंट और बारह से पंद्रह लाख रुपए बीस परसेंट और पंद्रह से ऊपर है। लाख रुपए तीस परसेंट है। इससे नई व्यवस्था में सभी करदाताओं को बड़ी राहत मिलेगी और 9 लाख की वार्षिक आय वाले व्यक्ति को केवल पैंतालीस हजार रुपये का भुगतान करना होगा। यह केवल पाँच परसेंट कार्यालय या उसकी आय है। यह पच्चीस परसेंट की कटौती है कि उसे अब भुगतान करने की आवश्यकता है जो रुपए है साठ हजार। अब यह रुपए है साठ शून्य शून्य शून्य। तो रुपए के स्थान पर साठ हजार, यह केवल पैंतालीस हजार रुपए नहीं है। इसी तरह पंद्रह लाख रुपए की आय वाले व्यक्ति को अपनी आय का केवल एक दशमलव पाँच लाख या दस परसेंट भुगतान करना होगा या उसकी आय एक लाख सत्तासी हजार पाँच सौ रुपये की मौजूदा देनदारी से बीस परसेंट कम होगी। मेरा तीसरा प्रस्ताव वेतनभोगी वर्ग और पारिवारिक पेंशनभोगियों सहित पेंशनभोगियों के लिए है, जिनके लिए मैं नई कर व्यवस्था में मानक कटौती का लाभ देने का प्रस्ताव करता हूँ। पंद्रह दशमलव पाँच लाख रुपए या उससे अधिक की आय वाले प्रत्येक वेतनभोगी व्यक्ति को इस प्रकार बावन हजार पाँच सौ रुपये का लाभ होगा।
व्यक्तिगत आयकर में मेरी चौथी घोषणा उच्चतम कर दर के संबंध में है, जो हमारे देश में बयालीस दशमलव सात चार परसेंट है। यह दुनिया में सबसे ज़्यादा है। मैं उच्चतम अधिभार को कम करने का प्रस्ताव करती हूँ। मैं नई कर व्यवस्था में उच्चतम अधिभार दर को सैंतीस परसेंट से घटाकर 25 परसेंट करने का प्रस्ताव करती हूँ। इसका परिणाम होगा, इसके परिणामस्वरूप अधिकतम दर में कमी आएगी। इससे अधिकतम कर की दर उनतालीस परसेंट तक कम हो जाएगी। अंत में गैर सरकारी वेतनभोगी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति पर छुट्टी और नकद टकसाल पर कर छूट के लिए तीन लाख रुपए की सीमा अंतिम बार वर्ष 2002 में तय की गई थी, जब सरकार में उच्चतम मूल वेतन केवल तीस हजार रुपये प्रति माह था। सरकारी वेतन में वृद्धि के अनुरूप मैं इस सीमा को बढ़ाकर 25 लाख करने का प्रस्ताव करती हूँ। हम भी बना रहे हैं। हम नई इनकम टैक्स व्यवस्था को भी डिफ़ॉल्ट टैक्स व्यवस्था बना रहे हैं। हालाँकि नागरिकों के पास पुरानी कर व्यवस्था का लाभ उठाने का विकल्प बना रहेगा। इन्हें छोड़कर मैं चुनाव में दिए गए कुछ अन्य बदलाव भी कर रहा हूँ। इन प्रस्तावों के परिणामस्वरूप प्रत्यक्ष करों में लगभग अड़तीस हजार करोड़ रुपए से दो लाख सैंतीस हजार करोड़ रुपए और अप्रत्यक्ष करों में एक हजार करोड़ रुपए के राजस्व का परित्याग होगा, जबकि लगभग तीन हजार करोड़ रुपए का अतिरिक्त राजस्व जुटाया जाएगा। इस प्रकार कुल राजस्व परित्याग लगभग पैंतीस हजार करोड़ वार्षिक है। माननीय अध्यक्ष जी, इन्हीं शब्दों के साथ मैं बजट पर टिप्पणी करती हूँ।